चार गुना फीस बढ़ोतरी के विरोध में इलाहाबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी के छात्रों का आंदोलन लगातार जारी है। छात्रों के अनशन का आज इक्कीसवां इक्यासीवां दिन है और बड़ी संख्या में आप देख सकते हैं कि जो छात्र हैं वो आज भी अनशन पर बैठे हुए हैं और छात्रों के आंदोलन को समर्थन करने के लिए समाजवादी पार्टी की विधायक पल्लवी पटेल भी आज पहुंची हुई हैं। पल्लवी जी से बात करते हैं कि वो किस तरह से छात्रों के आंदोलन को समर्थन करने के लिए यहाँ पर आई हुई हैं।
छात्र इस दुनिया का या इस देश का भविष्य हैं और जिस प्रकार की रणनीति वर्तमान परिस्थितियों में चल रही है, हमें सिर्फ फीस वृद्धि को लेकर के नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी में हो रहे हर गलत काम को, चाहे वो सेशन डिले हो, चाहे रिजल्ट्स टाइम पे डिक्लेयर ना हो, चाहे एडमिशन्स में डिस्क्रिपेंसीज हो, उन तमाम बिंदुओं को लेकर के हमें चुनौतियों को समझते हुए सड़क से लेकर सदन तक की लड़ाई लड़नी है। ये इसलिए अहम हो जाता है क्योंकि कहीं ना कहीं एक षड्यंत्र, एक प्लान के तहत हम लोगों को रोजगार से हटाया जा रहा है, शिक्षा से हटाया जा रहा है और हम लोग को धीमे धीमे गरीबी की तरफ ढकेला जा रहा है, हमारा भविष्य खराब हो रहा है। तो इस पूरे आंदोलन में मैं अपने छात्रों के साथ पहले दिन से हूँ, लगातार उनके कांटेक्ट में हूँ और मैं ये मानती हूँ कि जितना मैंने इस आंदोलन को समझा है, इसको अभी और धार देने की ज़रूरत है, अभी इसको और बड़ा भव्य रूप देने की ज़रूरत है।
किस तरह से सपोर्ट करेंगे आप छात्रों के आंदोलन को और आगे अपनी पार्टी के स्तर पर या विधानसभा का सत्र होने जा रहा है, क्या वहां भी इस मुद्दे को उठाएंगी?
देखिए, ये मुद्दा इतना अहम है जो एक बच्चे या दो बच्चे के भविष्य को निर्धारित नहीं करता, ये पूरे संपूर्ण देश की एक बड़ी व्यवस्था में कमी है और ऐसे में अपने सभी भाइयों के साथ मैं सड़क से लेकर सदन तक की लड़ाई लड़ने को तैयार हूँ और इसी मुद्दे को लेकर के मैं यहाँ आई हूँ क्योंकि जिस यूनिवर्सिटी के प्रांगण में हम बैठे हैं वहाँ से बहुत बड़े-बड़े सूरमा दुनिया के हर कोने में गए हैं और कहना गलत नहीं होगा कि अभी पिछले एक दिन पहले ही यहाँ से निकले हुए एक उप मुख्यमंत्री जो सरकार के सूबे में हैं वो भी यहाँ आए थे और वो कुंभ के मेले में हो रही तैयारी और उसके बारे में समीक्षा बैठक कर रहे हैं क्योंकि उस कुंभ से उनको अरबों खरबों पैसा मिल जाता है, लेकिन उनके पास वहां बैठने का वक्त था और यहाँ पर जिस यूनिवर्सिटी से वो निकले हैं, जिस यूनिवर्सिटी ने उनको पहचान दी है, वहां के छात्र जो समस्या फेस कर रहे हैं उसको सुनने का टाइम उनके पास नहीं था।
छात्र जो आंदोलन पर बैठे हुए हैं, तकरीबन तीन महीने हो गए इनके आंदोलन करते हुए, वाइस चांसलर से आज तक इनकी मुलाकात भी नहीं हो सकी है क्योंकि वो एक मेमोरेंडम लेकर छात्रों को बता दें कि नहीं हम इसलिए लागू कर रहे हैं, तो वहां पे आप आंदोलन को किस तरह से आगे बढ़ाएंगे?
देखिए, मैं छात्रों की एक, आप मान लीजिए उनकी अगुआ, आप या मान लीजिए उनके सहयोगी के तौर पर उनकी तमाम समस्याओं को लेकर के प्रयासरत रहेंगे कि ये बात जो अनसुनी हो रही है माननीय मुख्यमंत्री जी तक भी पहुंचे और यहाँ पर वाइस चांसलर के कानों में भी पहुंचे, ऐसा मैं सुनिश्चित करूंगी।
क्या भविष्य में आने वाले दिनों में अखिलेश यादव जी को भी आप लाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उनके पिता ने यहाँ आकर छात्र संघ बहाली का ऐलान किया था जिस दिन शपथ ली थी, शपथ लेने के एक घंटे के बाद?
मैं कोशिश ऐसी ज़रूर कर सकती हूँ, लेकिन मैं उस पर कमिटमेंट नहीं कर सकती। लेकिन मैं अपना कमिटमेंट जो आज दे रही हूँ छात्रों को, वो मेरा सौ प्रतिशत फलीभूत होगा।
बिल्कुल निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि pallavi patel ने जो छात्र आंदोलन कर रहे हैं उन्हें ये भरोसा दिलाया है कि उनकी लड़ाई में वो पूरी तरह से साथ हैं और छात्रों के आंदोलन में जिस तरह के सहयोग की जरूरत होगी वो पूरा छा, छा, छात्रों की लड़ाई में पूरी तरह से साथ देंगे। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।